उत्तर प्रदेश की रहने वाली है। यह पांच बॉलीवुड एक्ट्रेस जिस पर मरते हैं, शाहरुख से लेकर सलमान कोई है सबसे ज्यादा हॉट तो कोई है सबसे खूबसूरत। नंबर वन अनुष्का शर्मा। दोस्तों, भारत के सबसे बड़े क्रिकेटर विराट कोहली की पत्नी अनुष्का शर्मा भी अयोध्या की रहने वाली है, जो कि यूपी में है। अनुष्का शर्मा के पिता एक आर्मी ऑफिसर थे और उनकी मां हाउसवाइफ थी। अनुष्का शर्मा भले ही वह अयोध्या में पैदा हुई थी, पर वह पल्ली बड़ी बेंगलुरु में साल 2007 में इन्होंने अपना पहला मॉडलिंग का काम शुरू किया, जहां पर इन्हें फैशन डिजाइनर के लिए काम किया। इसके बाद वह मॉडलिंग में अपना करियर बनाने के लिए मुंबई चली गई और साल 2008 में इन्हें पहली फिल्म में काम करने का मौका मिला, वह भी शाहरुख खान के साथ। इस फिल्म का नाम रब ने बना दी जोड़ी थी। यह फिल्म उस टाइम पर सुपर डुपर हिट हुई थी। उसके बाद अनुष्का शर्मा की किस्मत ही खुल गई और उन्हें कई और फिल्में में काम किया। साल 2015 में इन्हें स्टेडियम में विराट कोहली से प्यार हो गया और साल 2017 में इन दोनों ने शादी कर ली। आज अनुष्का शर्मा विराट कोहली ज्यादातर लंदन में रहते हैं। इनके एक बेटी भी है और हाल ही में इनका एक बेटा भी हुआ है। क्या आप भी अयोध्या से हैं? क्योंकि अनुष्का शर्मा भी आज अयोध्या की रहने वाली है। नंबर टू प्रियंका चोपड़ा। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि प्रियंका चोपड़ा का असली घर मुंबई में नहीं बल्कि बरेली में है, जो कि उत्तर प्रदेश में है। प्रियंका चोपड़ा बॉलीवुड की जानी मानी एक्ट्रेस है, जिन्होंने अपनी शादी निक जॉन से की है। इनकी एक बेटी भी है। प्रियंका चोपड़ा अपनी फिल्म में करियर में इतनी जवान और खूबसूरत थी कि बॉलीवुड की आधे से ज्यादा एक्टर इनसे शादी करना चाहते थे। इनका जन्म 24 नवंबर 1984 को हुआ था। बचपन से ही यह बहुत खूबसूरत थी और इन्हें एक्टिंग का बहुत शौक था। इन्होंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत 2002 में तमिल फिल्म से की थी और आज भी भारत में इनके हजारों चाहने वाले हैं। फिलहाल यह भारत में नहीं रहती है और अपने पति के साथ अमेरिका में रहती है। कुछ दिनों पहले प्रियंका को अंबानी के शादी में ठुमके लगाते हुए देखा गया है। क्या आप भी बरेली से हैं? क्योंकि प्रियंका चोपड़ा भी बरेली यूपी की रहने वाली है। नंबर थ्री श्वेता तिवारी। दोस्तों, श्वेता तिवारी की उम्र बढ़ रही है, पर बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि और भी जवान होती जा रही है। दोस्तों, वैसे तो श्वेता तिवारी मुंबई में रहती है, पर यह असल में प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश की रहने वाली है। इनका जन्म 4 अक्टूबर 1980 को यूपी के प्रतापगढ़ में हुआ था। श्वेता तिवारी बिग बॉस फोर में भी आ चुकी है और बिग बॉस की ट्रॉफी भी जीती थी। इन्होंने 1998 में अभिनेता राजा चौधरी से शादी कर ली। उसके बाद इनकी एक बेटी हुई पलक तिवारी, जो अब जवान हो चुकी है। शादी के नौ साल बाद श्वेता तिवारी ने राजा चौधरी से तलाक ले लिया, क्योंकि वह शराब पीकर श्वेता तिवारी के साथ मारपीट करता था। इसके बाद श्वेता तिवारी ने अभिनव कोहली को थ्री साल तक डेट किया और 2013 में श्वेता ने दूसरी शादी कर ली, जिससे उन्हें एक बेटा हुआ। श्वेता का रिश्ता अभिनव के साथ भी ज्यादा दिन तक नहीं चला और श्वेता ने थाने में इसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा दिया।
बाद में पुलिस ने अभिनव को गिरफ़्तार कर लिया और साल 2019 में इन दोनों का फिर से तलाक हो गया। श्वेता की ज़िंदगी काफ़ी उथल पुथल रही। इन्होंने अपना खर्च चलाने के लिए कपिल शर्मा को शो में भी काम किया। नंबर फोर, दिशा पटानी भी उत्तर प्रदेश की रहने वाली है। इनका जन्म 13 जून 1992 को बरेली, उत्तर प्रदेश में हुआ था। इसे बॉलीवुड की सबसे खूबसूरत हीरोइन भी कहा जाता है। इन्होंने अपनी फ़िल्म करियर बनाने में ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, क्योंकि साल 2015 में इन्हें अपना पहला फ़िल्म तेलुगु लोफर मूवी में काम किया था, जो फ़िल्म सुपरहिट नहीं हुई और दिशा का करियर बंद हो गया। उसके बाद दिशा छोटे मोटे गानों में रोल किया करती थी, पर 2016 में इन्होंने सुशांत सिंह राजपूत के साथ एस धोनी मूवी में काम करने का मौका मिला और वहीं से दिशा का कैरियर बहुत आगे पहुँच गया। उसके बाद इन्होंने बागी से लेकर कई और फ़िल्मों में काम किया। साथ ही इन्हें टाइगर श्रॉफ से प्यार भी हो गया और यह दोनों आपस में डेट करने लगे। आज भी दिशा पटानी उत्तर प्रदेश अपने गाँव जाती है कभी कभार अपने पुराने घर को देखने के लिए, और यह भी उत्तर प्रदेश बरेली की रहने वाली है। नंबर फाइव, मंदाकिनी। दोस्तों, इस एक्ट्रेस को शायद अपने बचपन में मूवी में देखा ही होगा। यह एटी की दशक की सबसे खूबसूरत हीरोइन थी। यह उस समय इतनी खूबसूरती कि इनसे ज़बरदस्ती शादी करने के लिए मंदाकिनी को फोन पर धमकी आने लगी थी। उस समय यह बहुत ही कम उम्र की थी। इन्होंने जब राम तेरी गंगा मैली हो गई फ़िल्म में काम किया तो उसी दिन से ही मंदाकिनी की फ़िल्में भारत में पूरी तरह फ़ेमस हो गई। मंदाकिनी का जन्म 30 जुलाई 1963 को उत्तर प्रदेश के मेरठ में हुआ था। मंदाकिनी ने जब राम तेरी गंगा मैली में काम किया था तो उस मूवी में कुछ ऐसे मंदाकिनी के रोल थे जिसे नहीं देखा जा सकता था। बाद में इस फ़िल्म को कई मुश्किल का बाद रिलीज़ कर दिया गया, जो आज तक चल रही है। इसके अलावा लारा दत्ता भी उत्तर प्रदेश की रहने वाली है, जिनका जन्म गाजियाबाद में हुआ था, पर इनका सिक्का बॉलीवुड में ज़्यादा नहीं चल सका और कुछ ही फ़िल्मों में नज़र आई। बाद में इन्होंने बॉलीवुड से संन्यास ले लिया और अब यह मूवी में काम नहीं करती। उत्तर प्रदेश के इतिहास की बात करें तो उत्तर प्रदेश का इतिहास सदियों पुराना रहा है। उत्तर प्रदेश की स्थापना 24 जनवरी 1950 को की गई थी। जनसंख्या इतिहास, उत्तर प्रदेश भारत का सबसे आबादी वाला राज्य है। उत्तर प्रदेश दो लाख तैयालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है।